Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. इस वीडियो में सिग्नल सिस्टम 2021 का क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, solve the differential equation d y of t बटे d t plus six y of t equal to x of t with initial condition y of zero equal to minus two दिया हुआ है and input x of t जो है इक्वल टू दिया हुआ है three e to the power minus three t u of t. ये आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है, इसका, इसको सॉल्व करना है। तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। The given differential equation is, differential equation क्या दिखा दिया हुआ है ये देख सकते हैं, डी वाई ऑफ टी बटे d t plus six y of t equal to x of t. ठीक है, इसका क्या करेंगे, दोनों साइड लेप्लास ट्रांसफॉर्म निकालेंगे। क्या करेंगे, दोनों साइड लेप्लास ट्रांसफॉर्म निकालेंगे। तो देखिए डी वाई ऑफ टी बटे डी टी को क्या लिखेंगे, लेप्लास ट्रांसफॉर्म, लेप्लास में चेंज करेंगे तो s y of s minus y of zero, ये होता है डी वाई ऑफ टी बटे डी टी का। अगर इसी तरह d square y of t बटे डी टी रहेगा तो क्या लिखेंगे इसको, s square y of s minus s into y of zero minus y dash of zero, इस तरह से हम लोग लिखेंगे। तो चलिए इसको क्या लिखेंगे, d y of d y of t बटे डी टी को s y of s minus y of zero plus six y of t का लेप्लास क्या हो जाएगा, y of s equal to x of t का लेप्लास क्या हो गया, एक्स ऑफ एस, और इसका लेप्लास क्या हो गया ये, इसको ध्यान में रखना है। विथ इनिशियल कंडीशन क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में ही, y of zero minus two दिया हुआ है और x of t equal to three e to the power minus three t u of t दिया हुआ है। बस इसको देखिए, तो initial condition y of zero कितना है, माइनस टू दिया हुआ है और एक्स ऑफ टी दिया है three e to power minus three t u of t. इसका लेप्लास निकालेंगे तो कितना निकल जाएगा, थ्री को बाहर कीजिए, e to the power minus three t u of t का लेप्लास क्या होगा, one by s plus three. तो ये थ्री तो बाहर है कांस्टेंट टर्म, तो थ्री बट्टे एस प्लस थ्री हो जाएगा। इसका लेप्लास क्या हो जाएगा, थ्री बट्टे एस प्लस थ्री। इतना कर लिया, पुट कर दीजिए, जहाँ पे एस ऑफ एक्स है वहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, इक्वल टू आया है थ्री बट्टे एस प्लस थ्री और वाई ऑफ जीरो के जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस टू रखेंगे। पुट कर दीजिए इक्वेशन में, तो यहाँ पे देखिए s into y of s minus y of zero कितना है, minus two plus six y of s equal to three बटे एस प्लस थ्री। अब पुट कर दीजिए तो वाई यहाँ पे y of s y of s है तो कॉमन ले लेंगे वाई ऑफ एस, तो क्या बचेगा एस प्लस सिक्स यहाँ बच जाएगा इक्वल टू थ्री बटे अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, ये जो है माइनस माइनस प्लस हो गया तो यहाँ पे प्लस टू आ जाएगा, इधर आएगा तो फिर माइनस में आ जाएगा। तो y of s s plus six यहाँ पे आ गया, ये दोनों से कॉमन से, और ये टू जो है इधर जाएगा तो माइनस में आ जाएगा। फिर इसको सॉल्व कर दीजिए, s plus three, three minus यहाँ पे क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पे एस प्लस टू आ जाएगा, यहाँ पे जब कीजिएगा तो माइनस कितना आ जाएगा, minus two s minus six. अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो यहाँ पे कितना आ गया, ये आपका आ गया। तो y of s equal to क्या आ जाएगा, minus two s minus three बट्टे एस प्लस थ्री पहले से था और ये जो है नीचे आ गया डिवाइड होकर एस प्लस सिक्स। अब क्या करना है, पार्शियल फ्रैक्शन एक्सपेंशन टेक्निक का यूज करना है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, minus two two s minus three बट्टे s plus three into s plus six. इसको क्या लिख सकते हैं, पार्शियल फ्रैक्शन एक्सपेंशन टेक्निक से ए बट्टे एस प्लस थ्री और बी बट्टे प्लस बी बट्टे एस प्लस सिक्स। अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर कैंसिल, तो इतना इक्वल टू क्या हो जाएगा, इतना, तो लिख दिए। अब जो है एस वाले को एक साथ रखिए, कांस्टेंट वाले को एक साथ रखिए। अब देखिए a plus b equal to क्या हो जाएगा, माइनस टू, और six a plus three b equal to क्या हो जाएगा, माइनस थ्री। कांस्टेंट को कांस्टेंट से कंपेरिजन कर रहे हैं और एस वाले को एस से, तो a plus b equal to minus two आ गया और six a plus three b equal to minus three आ गया। यहाँ से सॉल्व कीजिए, ए और बी का वैल्यू आ जाएगा। A plus b equal to minus two दिया हुआ है तो a equal to minus two minus b रखेंगे और ए का जो वैल्यू है इसमें रख देंगे, तो यहाँ से बी के टर्म में आ जाएगा। बी के टर्म में आ गया तो यहाँ से बी का वैल्यू निकल जाएगा, बी का वैल्यू माइनस थ्री आ गया सॉल्व करने पे। उसी तरह तब यहाँ से ए निकल जाएगा, ए का वैल्यू आ गया वन। अब पुट कर दीजिए, ये जो आपका इक्वेशन है इसमें पुट कर दीजिए, ये जो है इसमें पुट कर दीजिए। तो क्या निकला था, y of s equal to इतना निकला था, तो हम लोग लिख सकते हैं y of s equal to इतना इक्वल टू ए बटे s plus three plus b बटे एस प्लस सिक्स। तो y of s equal to कितना गया, ए का वैल्यू वन है और बी का वैल्यू माइनस थ्री है, तो वन बटे एस प्लस थ्री और ये आपका बी का वैल्यू माइनस थ्री है तो प्लस माइनस माइनस थ्री बटे एस प्लस सिक्स। अब क्या करना है, दोनों साइड इनवर्स लेप्लास ट्रांसफॉर्म कर देना है, दोनों साइड इनवर्स लेप्लास ट्रांसफॉर्म कर देना है। Taking inverse Laplace transform both side क्या हो जाएगा, inverse Laplace of y of s equal to inverse Laplace of, यहाँ पे देखिए one by s plus three और यहाँ पे थ्री जो है इसको बाहर कर लिए कांस्टेंट को, तो minus three inverse Laplace of one by s plus six, तो क्या आ जाएगा, वाई ऑफ एस का इनवर्स लेप्लास क्या हो जाएगा, y of t equal to इसका inverse Laplace e to the power minus three t और इसका इनवर्स लेप्लास थ्री तो बाहर आ गया e to the power minus six t, तो ये आपका सॉल्यूशन हो गया। देख सकते हैं बारीकी से। Thank you for watching this video, thank you so much.